दोस्तो अगर आप एक BSNL यूजर से हैं तो यहाँ पे आप लोगों के लिए काफी बड़ी खुस खबरी है जी हाँ दोस्तो आज यहाँ पे BSNL ने अपना 5G SIM को लांच कर दी है प्राइस कितना रखा है तो वीडियो सुरू करने से पहले दोस्तो आप हमें कमेंट करके जरू बताएं कि आप यहाँ पे किस टेलीकोम और फ्रेटर का SIEM यूच कर रहे हैं और साथ ही आप यहाँ पे किस सरकल से हैं तो चलिए दोस्तो शुरू करते हैं आज का वीडियो तो जी हाँ दोस्तो अगर आप एक BSNL users है तो यहाँ पे BSNL आप लोगों को 5G SIM दे रही है तो BSNL के इस update के बारे में बताने से पहले दोस्तो यहाँ पे मैं आप लोगों को BSNL की 4G service के बारे में बता दूँ तो फिलाल दोस्तो यहाँ पे BSNL ने TCS के साथ partnership की है अपनी 4G service के लिए तो फिलाल यहाँ पे मैं आप लोगों को बता दूँ अभी कुछ मेने पहले IT मंतरी श्री अस्वनी बैशनों ने कहा था कि यहाँ पे BSNL अपनी 4G network के लिए यहाँ पे ट्राइल कर रही है साथ ही यहाँ पे अस्वनी बैशनों की और से कहा गया था कि BSNL और TCS यहा यहाँ पे BSNL TCS के साथ हर दिन 200 4G network को upgrade करेगी और साथ ही इस साल के अन तक BSNL धीरे धीरे सभी सरकल में अपना 4G network को launch कर देगी और साथ ही अगले 2 साल के अंदर BSNL यहाँ पे पूरे इंडिया के अंदर अपना 5G service को launch कर देगी अब ऐसे में दोस्तों आज यहाँ पे BSN BSNL ने अपना 5G SIM को launch की है जी हाँ दोस्तों आज यहाँ पे BSNL Mumbai Circle के अंदर अपना 5G SIM को launch की है तो अगर आप BSNL यूजर से हैं और आप यहाँ पे Mumbai Circle से हैं तो आप अपने नजदी की BSNL store में जाकर अपना BSNL SIM को 5G network में upgrade कर सकते हैं जी हाँ दोस्तों आप यहाँ पे अपना BSNL के 2G या फिर 3G SIM को BSNL के 5G SIM में upgrade कर सकते हैं वहाँ पे दोस्तों आप लोगों से 10 रुपाई से लेकर 50 रुपाई तक के 20 में charge किये जा सकते हैं तो यह कुछ update दोस्तों आज यहाँ पे निकल कर आ रहे हैं जहाँ आपे बताया गया है कि BSNL मुंबे सरकल के अंदर अपना 5G SIM को launch कर दी है तो आज के वीडियो में दोस्तों बस इतना ही फिर मिलूंगा अगले वीडियो में कुछ नया update को लेकर तब तक के लिए जाहिन वंदे मातरों